Welcome back to my channel Mr.shervlogs. और आज हम इसमें बात करेंगे जो कि आपकी गाड़ी, कोई भी एनीथिंग यूनिवर्सल कोई सी भी गाड़ी आपकी होगी और जिसका Clutch के रिलेटिव बात करेंगे। जैसे ये Clutch है, देख पा रहे होंगे, ये वाला Clutch होता है। तो Clutch जो आपका ये तो अभी तो मैंने ये बिल्कुल ठीक करवाया है, जिस ये इसका रीज़न बताऊंगा। ये बहुत ही अभी तो स्मूथ चल रहा है, बहुत हल्का है। और इसका बताऊंगा मैं आपको कि ये गाड़ी का जब ये आपका हार्ड हो जाए ना, किसी भी टाइम आपका प्रेस कम करे Clutch और आप बैक गियर Clutch दबा के डालेंगे तो गियर में डल रहा है, बैक गियर आवाज़ कर रहा है और ये काफ़ी हार्ड हो गया है आपका Clutch, तो उसके लिए आप कहीं पहले ना आप मैकेनिक, दो तीन मैकेनिक को दिखा लीजिए, क्योंकि इसमें दो रीज़न हो सकते हैं। आपका Clutch का तार भी ख़राब हो सकता है और वरना क्लच प्लेट के अंदर कोई इशू आ गया होगा, उस वजह से ये हो सकता है। तो ये मेरा हार्ड हो गया था, वो मेरे को पता नहीं था कि क्या रीज़न था, पर मैं, मैं श्योर था कि मेरे का Clutch का जो तार था ना, वही वायर जो वो ख़राब हो गया पूरी तरीके से। तो फिर वो मैंने ना वायर ख़रीद लिया जाकर पहले, और फिर मैं मैकेनिक के पास गया। मैकेनिक ने कहा इसको हम डाल के देख लेते हैं और उसके बाद हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आपका क्लच प्लेट वगैरह उसको देखना पड़ेगा खोल के। तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है। तो फिर मैंने वायर डलवाया और वायर डालने का चार्जेस हंड्रेड रुपीज़ लिया उसने। और वायर डालने के बाद एकदम ये स्मूथ हो गया है आपका, वरना तो ये चलाना बहुत मुश्किल हो रहा था, जो कि मैं आपको दिखा दूं, ये बहुत स्मूथ हो गया अभी तो, वरना चलाना तो बहुत, आप देख पा रहे होंगे ये मैं कितना स्मूथ चल रहा है। और ये बहुत हार्ड हो गया था, इसको दबाना बहुत मुश्किल हो गया था। टायर जो मैंने वायर निकली है ना, वो वायर बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रही थी, बिल्कुल अप डाउन नहीं हो रहा था उसमें, और एकदम फ्री चलती है वायर। जब मैंने न्यू वाली देखी उसमें बिल्कुल फ्री चलती है एकदम। तो कभी भी आपके साथ ऐसा हो तो घबराए ना, सबसे पहले जो सस्ता है वो काम पहले करा के देखें, क्योंकि वायर का मेन रीज़न रहता है। क्लच प्लेट यदि आपकी ठीक है तो क्लच प्लेट ठीक होंगी तो बिल्कुल इसमें कोई दिक्कत नहीं, वायर का इशू आएगा और वायर चेंज कराइए एकदम ठीक चलेगा। तो वायर मैंने आगे से चेंज होती है, खुद तो आप चेंज कर नहीं पाएंगे तो आपको मैकेनिक की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप मैकेनिक से करा लेना। और बाकी ये मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ कि ये हाँ इसका रीज़न ये रहता है, मेरे साथ फर्स्ट टाइम हुआ। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय बाय।